अलाम अलेकुम स्टूडेंट सुमीद करता हूँ खेरियस से होंगे हाजर हूँ MF English Center से तो स्टूडेंट आज जो हमारी exercise है वो exercise number 2 और जो यो unit है वो है 3.2 तो स्टूडेंट इससे पहले जो है हम wish के इस्तेमाल किस तरह से करते हैं ये पढ़ चुके हैं और wishes के uses को अच्छी तरीके से हम example के साथ समच चुके हैं तो आज जो है हम उससे related ही exercise करेंगे तो स्टूडेंट अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा बैल आइकोन नहीं प्रेस किया है तो जरूर कर लीजिएगा और इस्टूडेंट आप हमसे contact करना चाहें तो कर सकते हैं WhatsApp number screen पर आ रहा होगा तो इस्टूडेंट तब से पहले मैं instruction पढ़ देता हूं उसके बाद बता देता हूं क्या लिखावा है तो इस्टूडेंट इसमें जो हमें instruction दीवी है वो ये दीवी है के वर्क इन गुरूपस ऑफ फोर्ड टेक पीसिस ऑफ पेपर कट इन इन्टू सिक्स पीसिस राइट दा नमबर वन तू त्री एंड सो ओन तिल सिक्स्टीन on each piece is fold these slips and put them on the table देगें सुडेंट इसमें क्या काम करना है इसमें बिल्कुल इसी तरह काम करना है जैसे आप जो है इसकूल में बादशा का वजीर खेलते हैं या दूसरे जो गेम परचियों पर खेलते हैं बिल्कुल इसी तरह से काम करना है आपने क्या करना है आपने जो है वो चार के गुरूप में काम करना है यानि आप होगे और आपके तीन दोस्त और होंगे तो चार का गुरूप पूरा हो जाएगा फिर आपने क्या करना है फिर आपने करना है कि एक जो है बड़ा सा पेच ले लेना है और उसको जो है वो 16 pieces में cut कर लेना है और उन 16 pieces पर जो है वो number लिख लेना है number का से का तक लिखने है 1 से लेकर 16 तक क्योंकि यहाँ पर आपको यहाँ पर 16 जो है यहाँ पर statements दीवी है तो उन statements को आपने क्या करना होगा उन statements को आपने जो है वो wish के मताबिक convert करना होगा यानि जो हमें wishes पढ़ाये गए थे उसके मताबिक जो है आपने उन जुमलों को बोलना होगा उन statements को बोलना होगा तो student यहां तक आप बास समझ गया होंगे कि आपने जो है वो piece paper को cut कर लेना है और एक से लेकर 16 तक उसके उपन नमबर लिख लेने है और जिस तरह आप बादशा का वजीर और दूसरे game खेलते हैं बिलकुल उसी तरह खेलना है तो आगे जो है इदर हमें और बताया जाएगा कि किस तरह से काम होगा तो वो पढ़ लेते हैं तो आप क्या करेंगे एक जो पड़ची है वो उठाएंगे और उसके बाद क्या करेंगे और जो उस पड़ची पर नमबर लिखा होगा यानि जो उस पड़ची पर नमबर लिखा होगा जैसे 54 तो वो नमबर आप बोलेंगे एक परची पर एक ही number लिखना है ताके बैमानी ना हो क्योंकि आपको पता है कि बादश्या का वजीर अगर खेलना है तो बैमानी तो हो सकती है तो यहाँ पर उसी तरह से काम करना है Read the statement having the same number in the following section देखे student फिर क्या कहा जा रहा है फिर जो है आपको यहाँ पर statement दीवी है 1 से लेके 16 तक जो मैं दिखा दूँगा तो फिर आपने वो number पढ़ना है और फिर वो ही number वाली statement पढ़नी है जैसे आपका number निकल ला है 3 तो फिर आपने 3 पर जो statement दीवी है वो पढ़नी है You did not get good marks in your exam तो फिर यह आपने पढ़ना है और फिर आगया क्या करना है Express your wish in the given situation Is that impossible things wish regret यानि फिर आपने यह करना है कि फिर जो यह sentence दिया वा है उसके मुताबिक यह तो आपने wish करना है या फिर आपने जो वो अफसोस करजार करना है या फिर आपने ऐसी बात बतानी है जो नहीं हो सकती जैसे यहाँ पर लिखावाए It's your friend birthday today तो आज जो है तुमारे दोस्त का birthday है तो अब यहाँ पर क्या समझ में आ रहा है यहाँ पर पढ़के समझ में आ रहा है कि आपने wish करना होगा अब यहाँ पर friend का birthday होना कोई impossible बात तो है नी यानि wish करना होगा तो यहाँ पर आपको पढ़के समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पर wish करना है तो फिर आपने कहना है कि wish you are happy very birthday और फिर जो है इसके मुताबिक दूसरा sentence बनाना है मैंने जो है वो तमाम sentences बनाये है वन से लेके 16 तक तो मैं आपको बता दूँगा तो फिर आप समझ गया होगे कि यहाँ पर कैसे काम करना है अब आगे देख लेते हैं keep the used slip on the one side अब जो slip आपने इस्तिमाल कर ली है ना यानि जो आपने उठा ली पढ़ दिया और उसके मुताबिक जो है wish के मुताबिक sentence जो है वो convert कर दिया तो अब उसके बाद जो है वो slip को दुबारा आप नहीं दालेंगे बलके एक side पर रख देंगे तो student फिर आगे क्या लिका other members of the group do the same is that every student say four statement तो फिर का जा रहा है कि बाकी जो आपके दोस्तें वो भी यही काम करेंगे यानि पहले आपने परची उठा ली sentence पड़ा और इसको जो है wish के मुताबिक convert कर दिया फिर आपके दोस्त भी इसी तरह से परची उठाएंगे और उसको जो है वो convert करेंगे और जो use वाली slips होंगी यानि जो use वाली परची होगी उसको site में रखते जाएंगे ताके जो है वो bar-bar ना आए तो उमीद करता हूँ या तक समझ केंगे आप 7 वा देख लेते हैं यहाँ पर का जा रहा है कि अगर आपके पास time हो तो आप यह जो है गेम बार-बर खेल सकते हैं यानि ऐसा नहीं है जो पूरी class में बटके यही गेम ते खेलते रहना है बलके जो है आदा घंटा दे दे एक घंटा दे दे वैसे तो आपका teacher आपको यह करा देगा लेकिन अगर आपका teacher आपको direct करा देता है और उसके बाद जो है वो sentence पढ़ना शुरू करता हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका क्या जो है वो wish के मताबिक convert होगा तो student हमें जो यहाँ पर example दीवी है वो यह दीवी है तो student यहाँ पर क्या कहा जा रहा है यहाँ पर कहा जा रहा है कि एक तसवर करें यानि खयाल करें कि आपका जो है वो slip पर पांचवा number लिखा है यानि पांचवा number निकला है तो पांचवे number पर क्या sentence लिखा हुआ है it is eat day today तो इसको जो है वो convert करके दिखाया गया कि eat का जब दिन होता है तो आप क्या गड़ते हैं यकीनन विश करते हैं ऐसा तो नहीं है कि उदास हो जाते हैं बल्के बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं लाताले की एक नेमत है eat तो पिर आप जो इस दिन खुश हो जाते हैं तो क्या कहते हैं हर किसी को wish you a happy eat यानी eat की मुबारक बाते देते हैं तो जिस तरह का जुमले लिखा होगा उसी तरह से convert करना होगा और आगे भी आपने ऐसी ही काम करना है तो उमीद करता हूँ यहां तक समझ गए होंगे अब जो है मैं एक एक करके sentence पढ़ता जाता हूँ और आपको दिखाता जाता हूँ कैसे convert होगा और इसके क्या माइने होंगे तो student सबसे पहला जो आपको दिया वा है sentence वो यह दिया वा है it's your friends birthday today student पहला जो आपको दिया वा है वो यह दिया वा है it's your friends birthday today तो इसमें कहा जा रहा है कि आज जो है तुमारे दोस्त का बड़े है तो इसको किस तरह convert करेंगे मैं आपको दिखा जेता हूँ ताके आप जो है से लिग भी लें अपनी notebook में student इसको जो है wish में इस तरह convert करेंगे के wish you a very happy birthday my dear friend यानि आप जो है अपने friend को जो है वो birthday की मुबारक बात दे रहे हैं उसकी जो है वो सालगिरा है और आप जो है उसको birthday की मुबारक बात दे रहे हैं जैसा कि आप देते हैं तो चले आगे पढ़ लेते हैं student जो दूसरा दियावा है वो यह दियावा है कि your friend cannot come to your brother's wedding यानि तुमारा जो दोस्त है वो तुमारे भाई की शादी में नहीं आ सकता है यानि कोई वज़ा होगी जिस वज़ा से जो है वो शादी में नहीं आ सकता होगा तो आप देख लेते हैं कि इसको जो है वो wish में किस तरह से convert करेंगे student इसको इस तरह से wish में convert करेंगे कि दुख काईजार करेंगे यानि अपसोस करेंगे और कहेंगे कि I wish my friend had been my brother's wedding यानि इसमें कहेंगे कि मैं चाहता हूँ कि मेरा दोस्ट जो है वो मेरे भाई की साथ मेरे भाई की शादी पर आ जाता यानि वो जो है वो नहीं आ सका तो उम्मीद करता है समझ करेंगे अब दूसरा तीसरा देख लेते हैं तीसरा आपके पास यह है कि you did not get good marks in your exams तो इसमें कहा जा रहा है कि तुमने जो है वो अच्छे नंबर नहीं हासिल किये हैं अपने exam में अब देखें कोई बच्चा जो है वो अच्छे नंबर अगर exam में हासिल नहीं करेगा तो उसे अफसोस ही होगा तो आप wish को किस तरह से अपसोस के लिए इस्तेमाल करेंगे यानि regret के लिए तो वो देख लेते हैं तो student इसको जो है wish में इस तरह इस्तेमाल करेंगे कि I wish I got good marks by doing hard work यानि हमें कहा गया कि तुमने अपने अच्छे नंबर हासिल नहीं किये exam में तो इसमें मैं कहूंगा कि wish लगा के यानि अपसोस क तो यह है कि your cousins are going to gilgit for their holidays तो अब आपका जो दोस्त है वो holiday बनाने गilgit जा रहा है यानि वो जो है वो खुश होगा तो आप अपसोस का इसार तो नहीं करेंगे ना आप अगर अपसोस होगा तो इस बात का होगा कि आप नहीं जा रहे हैं लेकिन वैसे तो आप खुश ही तुमारा जो holiday है वो महफूस भी हो और मज़ेदार हो यानि अगर कोई जा रहा है गुमने तो आप उसको मुबारक बात तो देंगे ना कि यार जो तुमारा ये सफर है ये अच्छा भी हो और तुम्हें मज़ा भी आए क्योंकि अगर सफर महफूस नहीं होगा खुदाना नहीं है लेकिन कहा जा रहा है तो क्या कहेंगे आप विश्यूवा हैपी एट आपको जो है वो एट की मुबारक बात हो या एट मुबारक हो तो आप आगे देखते हैं च्छटे में क्या कहा जा रहा है यौर टीचर इस अपसेट बिकॉस यू डिट नॉट सटी हाट तुम यहां पर जो है रिग्रेट होगा यानि अपसोस होगा क्या मैं जो है मैंनत कर लेता तो चले देख लेते हैं तो स्टूड़न यहां पर आप कहेंगे के I wish I study hard मैं जो है वो खौहिश करता हूँ के मैं जो है अच्छी तरीके से पढ़ता तो आज मेरे टीचर जो है वो अपस सकते हो स्कूल के स्पोर्ट डेवेंड में यानि जो स्कूल का जो खेलो का दिन होता है तुम उसमें शिरकत नहीं कर सकते हैं अब क्या पता खुदाना खासता चोट लग गई हो यहां टीचर की बात ना मानी हो जिसने जिसकी वज़ए से जो है उसे मना कर दिया गया हो तो इसको विश में कैसे कनवर्ट करते हैं देख लेते हैं तो इसको जो है विश में इस तरह कनवर्ट करेंगे कि I wish I am participated in the school sports day event and enjoy it तो मैं कहूंगा कि मैं जो है चाहता था कि मैं जो है वो इसकूल के sport day event में participate करता और काफी जो है उन चीजों को enjoy करता क्यूंकि sport हो रहा है तो enjoyment हो रही है यानि जो है वो मजभी बहुत आएगा तो मैं जो है वो participate नहीं कर सका और enjoy नहीं कर सका तो यहां पर जो है मैं अफसोस काईदार कर रहा हूं यानि मेरी ख्वाहिश थी या मेरी ख्वाहिश है कि मैं जो है वो participate कर लेता student आर्टवा जो हमारे पास वह यह के one of your classmates is celebrating Christmas यानि तुमारा जो classmate है यानि जो तुमारे class में पढ़ने वाला है वो celebrate कर रहा है Christmas यानि वो जो है वो Christmas बना रहा है अब जो है वो गैर मुस्लिम होगा तो इसलिए Christmas बना रहा है अब आप उसे क्या कहेंगे देख लेते हैं तो देखें student यहां पर जो है आप उसे बहुत क holiday ही कर लेते है विशुआ holiday आप उसे कह देए ताकि वो holiday बना रहा है तो उमीद करता हूं समझ के आँगे अप नवा देख लेते हैं you have an upset stomach because you add sweets on which there were flies तो इसमें कहा जा रहा है कि आपको जो है वो पेट में मसला है यहाँ पेट की वज़ा से परिशान है यहाँ पेट में दर्द हो रहा है क्यूंकि आपने जो है वो मिठाईया खा ली ती जिसके ओपर मख्या बैठी वी थी तो अब यहां पर आप अपना अ कहेंगे कि I wish I did not eat these dirty sweets तो आप इसमें कहेंगे कि यार मैं जो है वो ख्वाइश करता हूं कि मैंने जो है यह खराब sweets नहीं खाई होती अगर नहीं खाई होती तो आज जो है मेरे पेट में दर्द नहीं होता तो चले अब दस्वा देख लेते हैं और उसको solve करते हैं तो student दस कहेंगे कि wish you a happy independent day तो मैं जो है वो अजादी के दिन की मुबारक बात देता हूं या independent day की मुबारक बात देता हूं तो उमीद करता हूं समझ गया होंगे अब 11 देख लेते हैं student 11 जो है वो यह है कि your cousin has just got married तो इसमें कहा जा रहा है कि तुमारा जो कजन है उसकी अभी अभी शादी होई है यानि उसकी जो है नई नई शादी होई है तो देखते हैं क्या कहा जाएगा इदर तो student यहाँ पर आप कहेंगे कि I wish I gave a gift to him on his wedding तो student यहाँ पर आप कहेंगे कि यार काश मैंने जो है उसे तोफा दे दिया होता उसकी शादी पर यानि उसकी जो अभी अभी जो है उसे तोफा नहीं दे पाया अब आप जो है चाहिए आपकी उमर कम है और आप वैसे नहीं दे पाये तो अलग बात है लेकिन अगर आपके पाप पैसे थे फिर भी नहीं दे पाये तो अलग बात है तो आपको जो है तो तोफा दे देना चाहिए था तो उमीद करता तुम जो है वो मॉस्किटो से नहीं बचे यानि तुमने आपको मॉस्किटो से सेफ नहीं रखा तुम्हें पता तेयर के बाहर जो मच्छर है और malaria फैल ला है लेकिन तुमने वो दिहान नहीं रखा तो चले देख लेते हैं इसको कैसे convert करेंगे wish में देखें student यहाँ पर आप अपसोस का इधार करेंगे और कहेंगे के i wish i wore full slip clothes to protect myself from mosquitoes यानि यहाँ पर आप कहेंगे के यार काश मैंने जो है वो पूरे slip के कपड़े पहन लिये होते और जो है mosquito lotion भी लगा लिया होता तो जिसकी वज़ासे मैं जो है वो मच्छरों से बच जाता और मुझे जो है आज malaria नहीं होता यानि अगर malaria चल ला है और आप जो है वो full slip कपड़े पहने तो मच्छर काट लेता है तो जिसकी वह से malaria हो जाता है तो चलें आगे देख लेते हैं जो student तेरवा आपके पास वो यह है के one of your close friends is going to Dubai यानि इसमें कहा जा रहा है के आपका जो एक करीबी जर्णी है वो जो है काफी अच्छी हो और तुम जो है तुमारे लिए जो है वो फायदेमन रहे तो उमीद करता हूं समझ के होंगे आप आगी पढ़ लेते हैं student 14 जो है वो यह है के your brother और sister is going for a job interview यानि आपका जो भाई है और sister जो है वो job interview के लिए जा रहा है यानि नौकरी के लिए जा रहा है नौकरी के interview देने के लिए जा रहा है तो जब कोई इस तरह जा रहा होगा तो आप उसे मुबारक बात देंगे तो यहां भी आप wish भी करेंगे चैना तुमारा जो है वो interview successful और तुम्हे a job मिल जाये तो उमीद करता हूँ 14 तक समझ गया हूँगे अब दो रहे गए वो भी पढ़ लेते हैं तो student 15 जो है वो यह है के your neighbors are celebrating दिवाली यानि आपके जो पड़ोसी है वो celebrate करें दिवाली यह जो है एक तहवार है जो के हिंदूों में बनाया जाता है तो देख लेते हैं के आप उस वकत क्या कहेंगे student इसमें भी आप कहेंगे के wish you a happy holiday या आप जो है कोई और मजबी तेवार है तो वो भी लगा सकते हैं लेकिन यहाँ पर जो है आप holiday की मुबारक बाद भी एक तरह से दे रहे होंगे तो student उमीद करता हूँ यह आपको समझ में आगया होगा आप आगे देख लेते हैं student 16 जो है वो काफी interesting है तो पढ़ लेते हैं क्या लिखावा है there is no electricity and you cannot watch an interesting cricket match लेकिन student इसमें कहा जा रहा है कि आप जो है वो एक interesting match देख रहे हैं यानि आप जो एक वड़ा दिल्चस्प match देख रहे हैं यानि match जो है वो आखरी लमहात में है कोई भी जीत सकता है लेकिन उसी वकत जो है वो बिजली चली जाती और बिजली नहीं है तो आप बिजली नहीं होगी तो आप match तो वैसे भी देख नहीं सकते हैं क्योंकि टीवी चलेगा नहीं लेकिन अगर आपके अप मुबाइल है तो आप उससे भी देख सकते हैं तो देख लेते हैं कि इस वकत आप क्या कहेंगे तो स्टुडेंट यहाँ पर आप कहेंगे कि आई विश देयर इस एलेक्रिसिटी और आई कैन वाज दा इंट्रस्टिंग किर्किट मैश तो यहाँ पर आप पहले अपसोस कहज़ार करेंगे कि यार काश बिजली होती और मैं जो है यह इंट्रस्टिंग यानि जितने दिल्चस मैश चल लाई मुतालिक हों या किसी और मुतालिक तो कर सकते हैं वाट्सेप नमबर जो है वो इस्क्रीन पर आ रहा होगा थैंक्स फर वाचिंग